हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Saraswati English classes में। मैं Sameer Singh लेकर आया हूँ आज आपके लिए CLASS 8TH का सीबीएसई एनसीईआरटी बोर्ड का ये है poem number 2 GEOGRAPHY LESSON, जो HONEYDEW का पार्ट है। GEOGRAPHY LESSON ये कोई ऐसा लेसन पार्ट नहीं है जो ज्योग्राफी के टीचर ज्योग्राफी के क्लास में पढ़ा रहे हैं। हालांकि ये है तो रिलेटेड ज्योग्राफी का ही, भूगोल का ही, बट ये क्लास में नहीं पढ़ाया जा रहा है, ये आपको प्रैक्टिकली दिखाया जा रहा है कि कैसी पृथ्वी दिखती है, मैप में कैसी दिखती है और ऊंचाई पर जाने पर कैसी दिखती है। तो यहाँ जो पोएट आपके हैं जुल्फ़िकार घोष महोदय, जो कि इंडिया में बॉर्न हुआ था इनका, पाकिस्तान में फिर बाद में शिफ्ट हो गए थे क्योंकि पार्टीशन बंटवारा हुआ था जब इंडिया पाकिस्तान का, लेकिन अभी हाल में ये जीवित हैं और ये इंग्लैंड में रहते हैं। ये एक जेट विमान से ऊंचाई पर जाते हैं, पृथ्वी से ऊंचाई पर। तो जब कुछ ऊंचाई पर जाते हैं, कुछ ऊंचाई पर, तो पृथ्वी कुछ अलग दिखती है, और ऊंचाई पर जाते हैं तो पृथ्वी, पृथ्वी कुछ और लगती है, फिर और ऊंचाई पर जाते हैं तो कुछ और दिखती है। इस तरीके से तीन पार्ट में बांटा है इस POEM को, इस 24 लाइन के POEM को। इस POEM में कोई राइमिंग स्कीम नहीं है, कोई तुकांत नहीं है, फ्री वर्स का POEM है ये। फिगर ऑफ स्पीच इसमें बहुत सारे हैं, यानी अलंकार का यूज इसमें बहुत ज़्यादा किया गया है इसमें। तो हम बात करते हैं POEM के एक एक लाइन को। हाँ, POEM को समझाने से पहले मैं एक और चीज़ समझा दूं। आप अगर यहाँ देखें, ये देखें आप, ये ऊंचाई से लिया गया सीन है, बेतरतीब तरीके से। जो आप नज़दीक से घर देखते हो, बड़ा एक होता है 5 स्टोरी का, 5 बिल्डिंग का। दूसरा जो होता है वो 2 स्टोरी होती है, छोटा होता है, एक होता है और छोटा होता है, कोई नया बना है, कोई पुराना बना है। लेकिन जब आप ऊंचाई से देखते हो ना तो अजीब सा दिखता है ये, कहीं छोटा कहीं बड़ा, कहीं छोटा कहीं बड़ा। लगता है जैसे हमने घर में सामान बिखेरे हैं, गंदे पड़े हुए, यहाँ वहाँ सब सामान पड़ा हुआ है, वैसे ऊंचाई पर भी वो घर छोटे-छोटे सामान की तरह दिखते हैं, बड़े-बड़े घर छोटे-छोटे लगने लगते हैं। तो कवि जो है यहाँ पर एक और आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी आप देखें एक बार तो आपको लगेगा कितने गंदे तरीके से ये रखा हुआ सामान है, लेकिन आप ध्यान से देखोगे तो आपको लगेगा कि ये बिल्डिंग है, ये इमारत है, ये घर है, ये सड़क है, ये ब्रिज है। तो ये अजीब तरीके से दिखता है जब हम ऊंचाई पर जाते हैं। तो चाहे वो, अ, किसी बिल्डिंग के ऊंचाई पर जा कर के देखें हम, चाहे वो हम एरोप्लेन, हेलीकॉप्टर या किसी भी, अ, सोर्स से देखते हैं हम, तो अजीब सा हमें लगता है। तो कवि यहाँ पर आपको बताएगा कि किस तरीके से पृथ्वी दिखती है ऊंचाई पर जाने पर। हम चलते हैं एक एक लाइन को कंफर्म करने। तीन पार्ट बांटा है। क्यों तीन पार्ट बांटा है? क्योंकि देखिएगा यहाँ पे लिखा है when the jet sprang into the sky, फिर यहाँ लिखा है when the jet sprang into the sky, यानी कि ये लाइन जो पहली है वो यहाँ पर दोहरा दिया है कवि ने और इसलिए ये एक पार्ट हो गया। इस तरीके से आपको दूसरा जो स्टैंजा होगा ना उसमें भी ऐसे ही दिखेगा। अगर आप यहाँ देखेंगे तो when the jet reached 10,000 feet, when the jet reached 10,000 feet, लेकिन ये थर्ड पार्ट में ऐसा नहीं है। यहाँ when the jet रोज है लेकिन यहाँ पे लास्ट में नहीं है, इसका मतलब ये खत्म कर दे रहा है, अब रिपीट नहीं कर रहा है। तो आपको एक चीज़, एक और चीज़ बता दूं मैं कि जब कोई लाइन फिर से कहीं पूरी की पूरी लाइन रिपीट करती है तो उसे रिफ्रेन नामक फिगर ऑफ स्पीच कहते हैं।
R E F R A I N, refrain नामक फिगर ऑफ स्पीच। अगर आपको फिगर ऑफ स्पीच यानी अलंकार नहीं पता, रिफ्रेन क्या होता है, अगर आपको समझना है तो मैंने वीडियोस बनाए हुए हैं, आप उसे जा कर के चेक कर सकते हो, आपको आसानी से वीडियोस समझ में आ जाएंगे। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपको अलंकार यानी फिगर ऑफ स्पीच समझना। चलिए चलते हैं हम एक एक लाइन एक एक शब्द को कंफर्म करने। वीडियो के अंत तक देखिएगा क्योंकि मैंने फिर सोल्यूशन भी दिया है इस वीडियो में इस लेसन का। फर्स्ट लाइन देखिए, ये इंग्लिश में मैंने यहाँ पे AXPLANATION रखा हुआ है। Uh, if you want to know the explanation into English you can, uh, read it, you can easily understand. But if you want to understand in Hindi, I, I'll just be here and I'm just telling you in Hindi explanation. So be, uh, keep watching, be online to know about the lesson line by line. When the jet sprang into the sky, जब जेट जो है वो स्प्रैंग, स्प्रैंग का मतलब यहाँ पे होता है लिफ्टेड ऑफ, यानी उड़ा इनटू द स्काई। तो कभी हमारे जो है एक जेट पर बैठे हुए हैं, चाहे वो रियल में बैठे थे चाहे इमेजिनेशन कर रहे हैं, लेकिन हम यहाँ पर दिखाएंगे कि मानो कोई व्यक्ति जेट विमान पर बैठा हुआ है। तो जब जेट उड़ा, स्प्रैंग मतलब उड़ा, इनटू द स्काई आकाश में उड़ा, तो क्या हो गया, इट वाज क्लियर, तो ये स्पष्ट हो गया। Why the city had developed the way it had. Why, why मतलब होता है क्यों, क्यों द सिटी इस शहर ने हैड डेवलप्ड विकसित किया है, द वे इट हैड जिस तरीके से ये होना चाहिए था, यानी कि शहर ने अपने आप को विकसित कर लिया है। क्यों विकसित कर लिया है? जिस तरीके से ये विकसित करना चाहिए था ना, उस तरीके से विकसित कर लिया है, अ, शहर ने। ऐसा कवि को तब लगा जब कवि आसमान में जेट विमान पर बैठ करके उड़ा। यह स्पष्ट हो गया था कि जिस तरीके से शहर को विकसित होना चाहिए था, विकसित शहर, शहर ने खुद को कर लिया है। कैसे कर लिया है, क्यों कर लिया है, आगे देखिएगा लाइन। सीइंग इट, इट मतलब शहर, इसे देख करके, शहर को देख करके ये पता चला स्केल सिक्स, सिक्स इंच की ये छः इंच के बराबर दिखता है टू द माइल। जब हम मीलों ऊपर जाते हैं ना तो इंच में दिखता है, छोटा छोटा दिखता है शहर। शहर क्या, देश भी छोटा दिखता है, पृथ्वी भी छोटी दिखती है जब आप बहुत दूर ऊंचाई पर जाते हो। या आप ऐसे भी कर सकते हो कि इसे देख करके ये पता चलता है ना कि जो बड़ी-बड़ी मीलों, जैसे मील मतलब एक बड़ा पैमाना होता है, तो जो बड़ी-बड़ी चीज़ें होती हैं, जैसे आपका बिल्डिंग बहुत बड़ी है, आप नज़दीक से देखते हो, आपको पता चलता है कि बहुत बड़ी बिल्डिंग है, बहुत बड़ा पहाड़ पर्वत है ये। लेकिन जब ऊंचाई पर जाते हो तो वो सिक्स इंच के बराबर दिखती है, यानी बड़ी-बड़ी चीज़ें आपको छोटी-छोटी दिखने लगती है। तब हमें पता चला कि शहर ने अपने आप को किस तरीके से विकसित किया है, किस तरीके से खुद को डेवलप किया है, बनाया है। देयर सीम्ड एन इनएविटेबिलिटी। इनएविटेबिलिटी का मतलब होता है निश्चित, स्पष्ट, अपरिहार्य, जो टाला न जा सके। तो ये निश्चित हो गया है। सीम्ड मतलब प्रतीत होना, इससे ये प्रतीत होता है कि ये निश्चित हो गया है। क्या निश्चित हो गया है? अबाउट व्हाट ऑन ग्राउंड, जो हमें दिखता है ग्राउंड पर। ग्राउंड का मतलब यहाँ पे पृथ्वी पर, पृथ्वी पर जो हमें दिखता है ना, हैड लुक्ड हैफजर्ड, वो हमें हैफजर्ड दिखता है।
पृथ्वी पर हमें कैसे दिखता है? पृथ्वी पर हमें चीज़ें हैफजर्ड दिखती है। हैफजर्ड का मतलब होता है स्कैटर्ड, बिखरा हुआ, यहाँ वहाँ पड़ा हुआ। आपको भी मैंने दिखाया कि जब आप ऊंचाई से देखते हो तो पृथ्वी पर हमें लगती है कि जो बिल्डिंग बनी है ना, ये बिखरा हुआ है, कहीं बड़ा कहीं छोटा, कहीं खाली जगह, कहीं ऐसा वैसा। तो कभी भी ऐसा कहता है कि ये निश्चित था, जब मैं ऊंचाई पर गया तो मैंने ग्राउंड पर जब देखा, पृथ्वी पर जब देखा, तो मुझे दिखा कि ये स्कैटर्ड फॉर्म में है, बिखरे हुए फॉर्म में है, अनप्लान, बिना किसी प्लानिंग के बनाया गया है। एंड विदाउट स्टाइल, इसकी कोई शैली भी नहीं थी, कोई स्टाइल भी नहीं था कि बड़े अच्छे स्टाइल में पृथ्वी बनाई गई हो, कि पृथ्वी के जो शहर हैं वो अच्छे तरीके से बनाए गए हैं, उसका स्टाइल बड़ी अच्छी है, कहीं छोटा कहीं बड़ा कहीं ऊंच कहीं खाल, ऐसे दिख रहा था ऊंचाई पर जाने पर। भले नज़दीक से देखें तो अच्छा लगे, लेकिन ऊंचाई पर जाने पर ये अजीब सा दिख रहा था, बिना किसी प्लान के, बिना किसी स्टाइल के दिख रहा था, मतलब बेहुदा तरीके से वो शहर दिख रहा था कवि को। कब ऐसा दिख रहा था? व्हेन द जेट, यहाँ दोहराता है कवि अपने आप को और दोहरा के एम्फेसाइज करता है, जोर देता है कि ये तब दिखा जब मैं जेट पर बैठ करके उड़ा आकाश में। फर्स्ट पार्ट खत्म होता है, सेकेंड पार्ट में हम आते हैं फिर से। अब कवि जो है वो कुछ ऊंचाई पर नहीं उड़ा, अब टेन थाउजेंड फीट की ऊंचाई पर उड़ रहा है जेट में बैठ करके। तो when the jet, when the jet reached ten thousand feet, ten thousand feet, थोड़ा बिल्कुल, तो when the jet reached ten thousand feet it was clearly clear, फिर से स्पष्ट कवि कह रहा है कि ये स्पष्ट हो चुका था, why the country had cities, कि जो ये शहर है ना, जो ये शहर है देश के, वेयर द रिवर्स रैन, जो रिवर्स के पास में बसते हैं, ऐसी नदियों के आसपास बसते हैं ऐसे शहर जो रैन, रैन का मतलब होता है दौड़ना, यहाँ रैन का मतलब होता है नदियाँ बहती हैं। तो स्पष्ट हो गया था कि क्यों ये जो श-, ये जो देश है ना, देश के जो शहर हैं वो ऐसे जगह लोकेट किए जाते हैं, ऐसे जगह बसाए जाते हैं जहाँ पर नदियाँ होती हैं, जहाँ नदियाँ बहती हैं। एंड वाई, और ये भी स्पष्ट हो गया था कि क्यों ये जो वैलीज होती हैं, जो घाटियाँ होती हैं ना, वर पॉपुलेटेड, वहाँ बहुत ज़्यादा आबादी होती है। तो कवि कहना चाहता है साफ-साफ कि जब मैं जेट विमान पर बैठा टेन थाउजेंड फीट के ऊंचाई पर पहुंचा तो स्पष्ट हो गया था पृथ्वी को देखने पर कि क्यों ये जो शहर हैं, ये जो सिटीज हैं देश के, वो नदियों के पास में बसाए जाते हैं, उन्हें नदियों के पास में बसाया जाता है। क्यों बसाया जाता है यह स्पष्ट हो गया था। क्यों बसाया जाता है अभी कभी बताएगा क्यों। और ये भी स्पष्ट हो गया था कि क्यों वैलीज जो घाटियाँ थी वो पॉपुलेटेड थी, वो ज़्यादा आबादी वाली थी, ज़्यादा लोग वहाँ पर वैली घाटियों के पास क्यों बसते थे लोग। अब तर्क दे रहा है कवि क्यों, द लॉजिक ऑफ जियोग्राफी। अब कवि जो है वो जियोग्राफी का, भूगोल का लॉजिक यानी तर्क दे रहा है कि क्यों लोग जो थे वो नदियों के पास बसते थे, क्यों घाटियों के पास आबादी ज़्यादा होती थी। क्योंकि दैट लैंड, वो जो ज़मीन है, जो पृथ्वी है, एंड वाटर, और जो वो, अ, वाटर है, जो जल है, आपको पता होगा कि मूलभूत आवश्यकताओं में हमारी आती हैं ये। पृथ्वी होना चाहिए आपके पास, जल होना चाहिए आपके पास, क्योंकि जल ही जीवन है।
तो लोगों को अट्रैक्ट करता है ये, आदमियों को अट्रैक्ट करता है कि जहाँ ज़मीन हो वहीं घर बसा लो, जहाँ वाटर की व्यवस्था हो वहीं घर बसा लो, क्योंकि आपको अगर वाटर आसपास है तो पानी, चूँकि आपको पता होगा कि आज हमारे पास बहुत सारे रिसोर्सेज हैं, बहुत सारी व्यवस्थाएँ हैं पानी को लाने के लिए, पीने के लिए, लेकिन पहले क्या होता था, पहले कुआँ, नदी, तालाब, ऐसे ही जगहों से लोग पानी पीते थे। तो कवि कहता है कि जो लैंड होते हैं, जो वाटर होते हैं ना, ये मूलभूत आवश्यकताएँ होती हैं मानव की, और ये आदमियों को अट्रैक्ट करते हैं। तो जहाँ लैंड होती है वहीं आबादी बसा लेते हैं, जहाँ वाटर होते हैं वहीं आबादी बसा लेते हैं लोग, इसलिए घाटियों के पास पोल्यूशन, पा-, पॉपुलेशन ज़्यादा होता है। वाज क्लियरली डेलिनिएटेड, और ये बिल्कुल डेलिनिएट था, डेलिनिएट मतलब होता है शोन, ये स्पष्ट रूप से दिख रहा था। व्हेन द जेट, कब दिख रहा था ये चीज़ें, जब जेट दस हज़ार फीट की ऊंचाई पर पहुंचा। फिर से कवि ने अपने सेंटेंस को रिपीट किया है यहाँ पे, और ये रिफ्रेन नामक फिगर ऑफ स्पीच है। तो कवि यहाँ साफ-साफ कहना चाहता है कि जब जेट विमान जो था वो पहुँचता है दस हज़ार फीट की ऊंचाई पर, तो ये स्पष्ट हो गया था कि जो शहर हैं देश के वो नदियों के पास क्यों बसाए जाते हैं, वहाँ वैली घाटियों के पास आबादी ज़्यादा क्यों होती है, इसका वो तर्क देता है, भौगोलिक तर्क देता है कि लैंड और वाटर जो होते हैं ये इंसानों को अट्रैक्ट करते हैं, और यह स्पष्ट रूप से दिखता है कब, जब वो दस हज़ार फीट की ऊंचाई पर पहुंचता है। हम चलते हैं पार्ट थर्ड पार्ट बात करने। When the jet rose six miles high, अब बहुत ऊंचाई पर पहुंच गया है जेट। अगर नॉर्मल हेलीकॉप्टर होता, एरोप्लेन होता, तो सिक्स माइल्स की हाइट पर पहुंचना आसान नहीं होता, लेकिन यहाँ पर चूंकि वो जेट है इसलिए वो सिक्स माइल, सिक्स माइल मतलब होता है आ, लगभग इतना मीटर, नौ हज़ार छः सौ मीटर, यानी कि लगभग आप कह सकते हो दस किलोमीटर के आसपास। तो लगभग जब जेट जो था वो छः मील के ऊंचाई पर या दस किलोमीटर के ऊंचाई पर जब पहुंचा, तो फिर से कवि कहता है इट वाज क्लियर, फिर से स्पष्ट हो जाता है ये कि जो अर्थ है ना वाज राउंड, वो गोल है, पृथ्वी गोल है, क्योंकि अब ज़्यादा ऊंचाई पर पहुंच गया, अब चीज़ें बहुत छोटी दिखने लगी हैं। आपको पता होगा कि पृथ्वी जो है वो बहुत छोटी दिखती है जब ऊंचाई पर आप जाते हो, और फिर पृथ्वी नीला दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि लैंड से ज़्यादा वहाँ पर सी है, इसलिए कवि कहता है यहाँ पे एंड दैट, और ये भी स्पष्ट हो जाता है it had more sea, it मतलब पृथ्वी, पृथ्वी पर जो है वो बहुत ज़्यादा सी है, समुद्र है या पानी है, देन लैंड, ज़मीन यानी भूमि की अपेक्षा पृथ्वी पर बहुत ज़्यादा जल है। और आपको भी पता है कि पृथ्वी को इसलिए नीला ग्रह कहते हैं। जब आप बहुत ऊंचाई पर जाते हो तो पृथ्वी जो है वो नीली दिखती है, क्योंकि, अ, ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट के बीच में लैंड है और सेवेंटी परसेंट के आसपास जो है या मोर देन सेवेंटी परसेंट के आसपास जो है वो पानी ही पानी है। तो पृथ्वी गोल दिखती है ऊंचाई पर जाने पर, और ये भी स्पष्ट हो जाता है कि पृथ्वी जो है उस पर लैंड की अपेक्षा सी ज़्यादा है, जल ज़्यादा है, समुद्र ज़्यादा है।
But it was difficult to understand, सब तो समझ गया, सब तो क्लियर था, क्लियर, लेकिन अब ये समझना मुश्किल हो गया था कवि को। इट वाज डिफिकल्ट, आसान नहीं था, डिफिकल्ट मतलब कठिन, ये कठिन था अंडरस्टैंड समझना, दैट की the man on the earth, कि जो आदमी रहते थे पृथ्वी पर, फाउंड कॉजेज, वो सब कुछ तो पा गए, जल पा गए, लैंड पा गए, लेकिन कवि को ये बात समझ में नहीं आई कि जो आदमी ना, ये जो पृथ्वी पर रहते हैं, वो फाउंड, वो पा गए कॉजेज, कॉजेज मतलब होता है कारण, वो आदमी कारण भी पा गए पृथ्वी पर रहने वाले, क्या कारण पा गए, टू हेट ईच अदर, वे एक दूसरे से नफरत भी करने लगे। सब कुछ तो पा गए। देखिए कभी यहाँ पे थर्ड पार्ट में वो सेंटिमेंटल होता है और वो आपको एक मोरल देता है कि हम तो सब कुछ पा गए, हम लैंड पा गए, वाटर पा गए, रिसोर्सेज पा गए हम, लेकिन हम ये कहाँ से पा गए, ये कारण कहाँ से पा गए, कॉज कहाँ से पा गए कि हम एक दूसरे से नफरत करने लगे। टू बिल्ड वॉल्स, और हम वॉल्स खड़ा करने लगे। वॉल्स मतलब यहाँ पे आपको कह सकते हो बॉर्डर्स, हम बॉर्डर्स खड़ा करने लगे, क्योंकि जब ज़्यादा ऊंचाई पर जाने लगे ना तो बॉर्डर दिखने लगा, ये इंडिया है, ये पाकिस्तान है, ये नेपाल, भूटान, बर्मा, म्यांमार, ये सब दिखने लगा। तो पता नहीं क्यों वॉल्स खड़ा करने लगे, दीवार या बॉर्डर खड़ा करने लगे। अक्रॉस सिटीज़, यहाँ सिटीज़ का मतलब देश, देश के आर पार, देश के इधर उधर हम क्यों बॉर्डर बनाने लगे, एंड टू किल, और क्यों एक दूसरे को मारने लगे, क्यों हम एक दूसरे के जान के पीछे पड़ गए। जैसे आज होता है, हर कोई जो होता है वो आज किसी न किसी को, किसी न किसी के, आ, संपत्ति को छीनने के लिए, पैसों को छीनने के लिए, देश पर अपना कब्जा जमाने के लिए, छोटे-छोटे देशों पर लोग एक दूसरे की हत्या करने पर, आ, आमादा हुए। तो यहाँ पर फिर कवि कहता है फ्रॉम दैट हाइट, कहाँ से ऐसा दिखता है, उस ऊंचाई पर। It was not clear why, लेकिन स्पष्ट नहीं हुआ क्यों। उस ऊंचाई पर जाने पर इट वाज नॉट क्लियर, यह स्पष्ट नहीं हुआ वाई, क्यों, कि क्यों लोग जो हैं वो एक दूसरे को मार रहे हैं, एक दूसरे का खून कर रहे हैं, क्यों एक दूसरे से नफरत करते हैं। तो इस तरीके से ये POEM खत्म होती है। आशा है आपको POEM समझ में आई होगी। हम चलते हैं POEM का सोल्यूशन पे। ये पेज नंबर थर्टी में, थर्टी फाइव में आप जाएंगे तो आपको यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन मिलेगा, इसका आंसर ये है। सेकंड क्वेश्चन यहाँ है और सेकंड क्वेश्चन का आंसर यहाँ है। और इस तरीके से ये थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन का आंसर यहाँ है और ये लास्ट फोर्थ और फोर्थ का आंसर। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा अगर आपको कोई परेशानी होगी तो, कोई सुझाव देना चाहते हैं तो, अच्छा लगा है तो भी आप कमेंट कर सकते हो। अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि caring is sharing, sharing, sharing is caring. तो केयर करना शेयर करना होता है, शेयर करते हो तो केयर करते हो, तो आप शेयर जरूर करिएगा। और अगर आप पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब करिएगा, जो बेल का बटन है उसे प्रेस जरूर कीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मेरी वीडियोस का जल्द से जल्द मिल जाए। ऐसे देखते रहिए, पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिएगा। Thank you for watching the video.